अस्सलाम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। Welcome back to my YouTube channel AZ Hostel Life with Alizeh and Zimal. I hope आपका रमज़ान बहुत अच्छा गुज़रा है, आपकी ईद की तैयारियाँ मुकम्मल हो चुकी हैं और अब जस्ट वेट कर रहे हैं ईद के दिन का। तो वो दिन दूर नहीं है, सिर्फ कुछ घंटे बाकी हैं और हमारी तैयारियाँ मुकम्मल हो चुकी हैं। तो मैंने सोचा आपके साथ Chand Rat की वीडियो भी शेयर कर दूँ, आपके साथ थोड़ी सी बातें भी कर लूँ और कुछ अपनी ईद की रूटीन के बारे में भी आपको बता दूँ और Chand Rat की रूटीन भी आपको दिखा दूँ, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने कोई भी व्लॉग अपलोड नहीं किया था। तो इस दफ़ा आपको Chand Rat के साथ साथ हमारे ईद रूटीन्स भी व्लॉग में मिलेंगी। सो व्यूअर्स, यहाँ पर मैं गई ग्रॉसरी करने क्योंकि ईद है और ईद के बाद कुछ गेस्ट की दावत भी है हमारे घर में, तो ग्रॉसरी करनी थी। तो अल्लाह माफ़ करे, हर चीज़ को इतनी आग लग चुकी है, जो चीज़ एक हज़ार की है वो लेने जाओ तो दो हज़ार का बिल बन जाता है। मतलब सोचो हज़ार का और बिल बना लो दो हज़ार का। चीज़ जितनी भी कम लेने की कोशिश करो, मगर क्या करें, ज़रूरत ही इतनी ज़्यादा होती है कि लेनी पड़ जाती है। तो यहाँ पर हाँ, चिकन मैंने लिया था, कुछ वेजिटेबल्स ली थी और मीठे में रसमलाई बनानी थी, उसके कुछ पैकेट लिए, मैक्रोनी वगैरह ली, ये सारी चीज़ें वगैरह ली और इसी में ही सात आठ आठ हज़ार बिल बन गया। मतलब कि चार चीज़ों का बिल सात आठ हज़ार। तो मैं वापस आई तो मैंने सोचा कि मैक्रोनी बना ली जाए, जो कि मेरी मोस्ट फेवरेट है और मेरे घर वालों की भी, क्योंकि यहाँ पर आकर ना एक मज़ा घर में बनाने का इसलिए भी आता है क्योंकि मेरी फेवरेट क्रॉकरी होती है। और दूसरी बात ये कि मैं अपने पसंद के बर्तन में उसको सर्व भी करती हूँ, अपनी पसंदीदा बर्तन में खाती भी हूँ, इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आता है घर में मैक्रोनी बनाने का। और भी डिशेस बनाती हूँ लेकिन मैक्रोनी मेरी मोस्ट फेवरेट है। और फिर शाम हो गई तो मैंने सोचा छत पे चले जाती हूँ, देखती हूँ चाँद नज़र आया या नहीं। लेकिन चाँद कैसे नज़र आ सकता था, मैं तो वीडियो बना रही थी ना, तो चाँद कैसे नज़र आ जाता आप लोगों को, इसलिए चाँद नज़र नहीं आया। तो ईद हमारी रह गई। तो मैं फिर अफसुर्दा होकर नीचे आ गई। मैंने कहा चलो भाई खैर है, नहीं चाँद नज़र आया तो क्या हुआ, चाँद कल नज़र आ जाएगा, ईद हम परसों मना लेंगे, कोई मसले की बात ही नहीं है। तो फिर दिल को तसल्ली दी, भाई एक आधे दिन से क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन पता है क्या, एक्साइटमेंट होती है अचानक ईद की, लेकिन कोई बात नहीं, जब अल्लाह को मंज़ूर है तभी होनी थी। और उसके बाद मैक्रोनी रेडी हो गई। मैक्रोनी रेडी होने के बाद फिर हम लोगों ने इसको एंजॉय किया तो फिर मैंने सोचा कि आपके साथ सारी वीडियोस शेयर करूँ। जिम्मल ने भी अपनी आ, कुछ वीडियोस मेरे साथ शेयर की थी। जिम्मल ने भी आ, अपने नेल्स वगैरह अटैच कर लिए थे। उन्होंने भी Chand Rat पर तैयारियां शुरू कर ली थी ईद की। और यहाँ पर हमारे बच्चों की तैयारियाँ भी मुकम्मल थीं और ज़ोरों शोर से तैयारियाँ चल रही थी। और हमारी डेंटिंग पेंटिंग हमारे घर वालों की रहती थी, तो हमने सोचा कि जाके उनको थोड़ा सा सजा दें, हम चार चांद लगा दें। वैसे तो उनको ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये भी फिर चलता है लाइफ में साथ साथ। तो यहाँ पर जिम्मल नेल पेंट लेके बैठी हैं, क्योंकि हमारी छोटी बेबी ज़िद कर रही थी कि हमने नेल पेंट के साथ अभी इंजॉय करना है। कल किसने देखी, अभी नेल पेंट भी साथ में लगानी है। मेहंदी लग चुकी थी इनकी माशाल्लाह, तो फिर नेल पेंट लगाई और उसके बाद फिर फेशियल वगैरह का हमने अरेंज किया कि हम लोग फेशियल वगैरह कर लेते हैं, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो Chand Rat पे मस्ट होती हैं। मेहंदी लगाना, चूड़ियाँ पहनना, क्योंकि ईद वाले दिन तो होता ही होता है, लेकिन ईद से पहले जो Chand Rat को मज़ा आता है ना इन चीज़ों का, तो फिर उसकी बात ही क्या है। और फिर उसके बाद जिम्मल ने ऑर्डर किया खाना, जो कि बहुत ज़रूरी है। खाने के बगैर तो फिर हर काम अधूरा है, क्योंकि इतने काम करने के बाद भूख लग जाती है और अफ़तारी में तो इतना नहीं खाया जाता, लेकिन बाद में जब आप काम करते हो या बिज़ी होते हो तो आपको बहुत ज़्यादा भूख लग जाती है। तो यहाँ पर जिम्मल ने ऑर्डर किया अपने लिए खाना, और खाना बहुत ही मज़े का था। उसके बाद सेलिब्रेट की हमने अपनी बेबी की बर्थडे, उनकी बर्थडे थी, तो हमने सोचा कि आज क्यों ना Chand Rat पे चार चांद लगाए जाएं। बिल्कुल, तो उसके साथ फिर हम लोगों ने सोचा कि क्यों ना बर्थडे सेलिब्रेट कर ली जाए। इससे बेहतर क्या हो सकता है कि Chand Rat को भी इंजॉय कर लेंगे, बर्थडे को भी इंजॉय कर लेंगे और खुशियाँ हमारी माशाल्लाह दोबाला हो जाएंगी। तो यहाँ पर जिम्मल ने डेकोरेट कर लिया था माशाल्लाह, जो कि बहुत एक्सपर्ट है डेकोरेशन में। तो ब्लैक एंड रेड का हमारा थीम था, डेकोरेशन हो चुकी थी सारी। और उसके बाद फिर केक कटिंग की बारी थी। केक कटिंग करने से पहले बच्चों का फ़ोटो शूट था, इंजॉयमेंट थी और उनकी यही मतलब यही छोटी छोटी खुशियाँ हैं जिनको वो लोग इंजॉय करते हैं। उसके बाद यहाँ पर मेरी भी कज़न के बच्चे आ गए थे कि हमें मेहंदी लगा दो, तो फिर मैंने उनको मेहंदी लगाई। तो सोचा आपके साथ भी शेयर करूं उनकी मेहंदी की पिक्चर्स और वीडियोस के आप भी देख लें कि हमारे हाथ में कितना टैलेंट है और हमें हर चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ आती है। हर काम में हम लोग आगे आगे होते हैं। हम मतलब किसी भी चीज़ को ना तो ना करते हैं और ना ही किसी चीज़ से इनकार करते हैं। तो यहाँ पर हमारी ईद की तैयारियाँ मुकम्मल हो चुकी थी और सारे कपड़े वगैरह रेडी हो चुके थे और मेरी अभी भी ईद की अनबॉक्सिंग रह गई है, लेकिन मैं आपको फ़र्दर वीडियोस में शो करवाऊँगी हर चीज़ इंशाल्लाह।
और यहाँ पर मैंने भी अपने हाथों पे मेहंदी लगा ही ली, टाइम निकाल कर रात के बारह बज रहे थे तो सोचा मैं भी थोड़ी सी मेहंदी लगा लूँ। तो यहाँ पर मेरे हाथों का बुरा हाल हो चुका था, तो कोई बात नहीं, क्योंकि बच्चों को मेहंदी लगाते लगाते मेरे हाथ भी गंदे हो गए थे। तो यहाँ पर मेरा हो गया टाइम कॉर्नेटो खाने का। अभी मैं आइसक्रीम खाकर सोने जा रही हूँ और मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, नए व्लॉग के साथ। तब तक अपना और अपनी फैमिली का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। ईद की खुशियों में हमें भी याद रखिएगा, दुआओं में हमें याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।